चात्रों आज हम वर्ग शमी करन के मूलों का योग फल एवाम गुनन फल कद्ध्यन करेंगे वर्ग शमी करन एए एक्स स्क्वेर पलस बी एक्स पलस सी इक्वल जीरो के दो मूल होते हैं हमने पहला मूल अलफा और बीटा दुसरा मूल माना है अलफा इक्वल हमने देखा है अलफा इक्वल माइनस बी पलस माइनस रूट बी स्क्वेर माइनस फोर एशी आपाण अलफा बीटा इक्वल माइनस बी पलस माइनस रूट बी स्क्वेर माइनस फोर एशी अपाण टुए इमानक समी करन वर्ग समी करन का मानक समी करन है उसके मूल अलफा बीटा है और उनके दो मान है अलफा का ये मान है माइनस बी पलस माइनस बी पलस रूट बी स्क्वेर माइनस फोर एशी अपाण टुए इमान बीटा इक्वल माइनस बी माइनस रूट बी स्क्वेर माइनस फोर एशी अपाण टुए हम मूलों का योगफल ग्याद करेंगे पहला मुलों का योगफल मुलों का योगफल मुलों का योगफल अलफा पलस बीटा मुलों का युग फल अलफा प्लस बीटा अलफा प्लस बीटा इक्वल माइनस बी प्लस रूट बी स्क्वेर माइनस 4AC अपन 2A प्लस माइनस बी माइनस रूट बी स्क्वेर माइनस 4AC अपन 2A यहां पर लगुत्तम स्वापवर्थ LCM 2 आ जाएगा 2 और यहां पर आ जाएगा माइनस B 2A 2A इक्वल है 2A को LCM को 2A से डिवाइड करने पर 1 आएगा 1 को हम नुमेडेटर से मल्टिप्लाई करेंगे तो यह नुमर आएगा वही जो मान है वही आएगा फिर हम 2 को 2 से डिवाइड करेंगे 1 को पर से मल्टिप्लाई करने के यह तरीका है तो यह का जाएगा माइनस B प्लस रूट B स्क्वेर माइनस 4AC माइनस B प्लस माइनस हो जाएगा माइनस रूट यह सिंग देखे यह प्लस है और यह माइनस है इस इच कैंसल इस इच कैंसल यहां पर क्या आगया माइनस B एड माइनस B कितना होगा माइनस B और माइनस B माइनस B प्लस किज़े कितना होगा नो माइनस 2B माइनस 2B अपान 2U 2, 2 cancel क्या मिलने आपको alpha plus beta equal minus b upon a minus b upon a यह इसी को बुलेंगे minus b किसके लिए है x का गुणांग x का गुणांग बटा क्या हो जाएगा एक इसके लिए है x square का गुणांग x square का गुणांग तो यह निकल गया alpha plus beta के लिए मूलों का योगफल के लिए अब हम देखेंगे मूलों का गुणांगफल का गुणांगे मूलों का गुणांगे मुलों का गुनान फल alpha dot b equal minus b plus root b square minus 4ac upon 2a into minus b plus sorry minus minus b square minus 4ac upon 2a minus b plus root b square minus 4ac upon 2a minus b minus root b upon 2a देखें हम उपर देखें यहां पर यहां पर minus b है यहां की जो संख्या है यह जो मान है दोनों बराबर है यहां के भी मान और यहां के भी मान equal है यहां पर साइन में सिर्फ यहां डिफ्रेंस है यहां पलस है तो मान यह किस रूप में हो जाएगा x plus y into x minus y equal x square minus y square इस रूप में हो गए bg सूथ x plus y into x minus y equal x square minus y square यह x है यह x है यह y है और y है इससे compare करेंगे तो क्या हो जाएगा b minus b square plus root b square minus 4ac का whole square तो यह हो जाएगा minus b square plus क्या हो जाएगा minus minus y की जगह क्या जाएगा root b square minus 4ac whole square upon देखें यह कितना हो जाएगा 2,2 2 और 2 का multiply कितना होगा 4 4a square कितना हो जाएगा 4a square 4a square 2 और 2 का multiply 4 और a का multiply कितना हो जाएगा a square तो यह हो गया आपका minus b square अब minus b square की value हो जाएगी alpha into b b square और square square root cancel हो जाएगा तिह हो जाएगा b square minus 4ac upon 2a oh sorry upon 4a square ब्रिकेट ओपन करेंगे क्या बचेगा c upon a क्या मिलेगा आपको c upon a एक किसके बराबर निकला alpha dot b यह alpha into b बराबर c upon a c किसका मान था अचरपद अचरपद बटा x square का गुणांग एक किसका गुणांग था x square का तो यह alpha into beta मुलों का गुणन फल बराबर निकल गया c upon a तो हमें वर्ग समिकरान का यदि मुलों का गुणन फल याद करना है तो हम direct alpha plus beta minus b upon a और alpha into beta c upon a a और b c अचरपदों का मान रखकर हम निकाल सकते हैं तो alpha plus beta equal minus b upon a alpha into beta equal c upon a यह इसमें मान रखकर अचरपदों का मान रखकर हम मुलों का योगफल और मुलों का गुनन फल का मान ग्यात कर सकते हैं अब आता है अब सेकंड आता है मुलों से वर्ग शमिकरन बनाना मुल हम को दिये गए हैं और वर्ग शमिकरन बनाएंगे तो मुलों का मान नो अब वर्ग शमिकरन के जो अभि निगवन करेंगे सम्मंद उस पर रखेंगे Jawad कम हमें प्राप्त होगा बुलो से वर्ग समी करन बनाना मुलो से वर्ग शमी करन बनाना मुलो से वर्ग समी करन बनाना मुल दिये गए हैं तो आपको वर्ग शमी करन बनाना है मुलो से वर्ग शमी करन बनाने के लिए वर्ग शमी करन एक्स पलस बी एक्स पलस सी इकल जीरो जहां एनाट इकल टो जीरो है के हमने दो मुल माल लिये पहला मुल अलफा और दुसरा मुल बीटा इस वर्ग शमी करन के हमने दो मुल माल लिये पहला मुल अलफा दुसरा मुल बीटा मतलब अलफा और बीटा इस शमी करन के हल है है ना बल ये एक्स इकल अलफा एक्स कैसी मान निकलेंगे हम इसको पक्षांतर करेंगे तो क्या हो जाएगा एक्स माइनस अलफा इकल जीरो इसलिए पहला क्या मिल गया पहला पुना बीटा इस समी करन का मुल है इसका मतलब है कि इस समी करन का हल बीटा भी है इसलिए क्या हो जाएगा X equal beta beta को पक्षंतर करेंगे तो क्या हो जाएगा which implies that X minus beta equal 0 समीकरन 2 है ना समीकरन 2 समीकरन 1 और 2 को आपस में गुना करने पर समीकरन 1 और 2 को आपस में गुना करने पर समीकरन समीकरन 1 और 2 को आपस में गुना करने पर गुना करने का मतलब है कि left hand side को left hand side से right hand side को right hand side में गुना करने पर X minus alpha into X minus beta equal 0 हमने X minus alpha समीकरन का left hand और समीकरन का left hand था तो left hand side को left hand side से और right hand side को right hand side से 0 को 0 से multiply करने पर क्या मिलेगा जी सुन्य को सुन्य से गुना करने पर क्या मिलेगा सुन्य है न तो right hand side में क्या होगे जीरो अब हम इसको इस जो हमको मान प्राप्त हो है उसको गुना करें एकस से गुना करेंगे इत क्या होगा एकस स्क्वेर माइनस अलफा एकस बीटा से करेंगे इत क्या हो जाएगा माइनस बीटा एकस पलस अलफा बीटा इक्वल जीरो देखें यहां पर एकस एक टर्म है बीच में तो यहाँ पर हाँ यह x दोनों में माइनस है तो माइनस निकल गया αफा पलस बीटा x पलस अलफा बीटा इक्वल जीरो यह निकल गया आपका प्राप्त हुआ दिये गए मूल से वरब समिकरन बनाना x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta equal 0 हमको दिया गया मूल था alpha beta alpha beta से हमने एक सुट्र के रूप में प्राप्त कर लिया और इससे हम वर्ग शमिकरन बना सकते हैं alpha beta कमान रखेंगे और हमको क्या मिल जाएगा वर्ग शमिकरन मिल जाएगा एक example से इसको समझने की कोशिस करेंगे माली जे किसी हमें किसी वर्ग शमिकरन के दो मूल जी है एक जाएगा माली जे किसी वर्ग शमिकरन के दो मूल जी है 2 and 3 हमको वर्ग शमिकरन प्राप्त करना है तो कैसे प्राप्त करेंगे इसके दो मूल है माना अलफा इक्वल टू एवाँ बीटा इक्वल थ्री अलफा इक्वल टू और बीटा इक्वल थ्री मुलों का योगफल क्या हो जाएगा मुलों का अलफा पलस बीटा मतलब क्या हो मुलों का योगफल alpha into beta मतलब क्या हो, मुलों का गुनन फ़ल मुलों का गुनन फ़ल smulों का गुनन फ़ल alpha plus beta, एक फ़ल क्या हो जायगा two plus three, कितना मिला? five मुलों का गुनन फ़ल कितना हो गा? मुलोगा गुननफल मुलोगा गुननफल अलफा इंटु बीटा इक्वल 2 इंटु 3 कितना मिला? कितना भजाएगा? 6 दो मान पराफ्त हुए अलफा पलस बीटा कमान 5 और अलफा इंटु बीटा कमान 6 इसको सुत्र में रख दे इस सूत्र में रखेंगे अलफा पलस बीटा और अलफा इंटू बीटा कमान तो क्या हो जाएगा x स्क्वेर अलफा पलस बीटा कमान कितना मिला था 5 माइनस 5x और अलफा इंटू बीटा कमान कितना मिला था 6 6 इक्वाल जीरो तो ये अभिष्ठ वर्ग समिकरन प्राप्त हो गया ये क्या मिल गया अभिष्ठ वर्ग समिकरन प्राप्त हो गया तो इस तरह से दिये गए जो मूल है उससे हम वर्ग समिकरन प्राप्त कर सकते हैं पहले मुलों का योगफल ग्याद करना है, फिर मुलों का गुननफल निकानना है, और जो योगफल और गुननफल निकलेगा, उसको इस समिकरन में मार रख देंगे, x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta तो हमें वर्गसमिकरन प्राप्त होगा अब हम इससे समन्दित जो अभी हमने मुलों का योगफल गुनन फल और दिये गए मूल से वर्गसमिकरन बनाना इससे समन्दित हम प्रश्णवली के प्रश्णवली के प्रश्णवली करेंगे प्रश्णवली के साथ करेंगे 3.6, sorry 3.3, 6 question का 4th प्रस्ना है, 2, 2 plus root 5 and 2 minus root 5, ये दिया हुआ है, 2 plus root 5 और 2 plus root 5 दिया हुआ है, हल, पहला मूल ये हो गया, दूसरा मूल ये हो गया, मान लिया, माना, माना की, अलफा इक्वल 2 plus root 5 और बीटा इक्वल 2 minus root 5, इसलिए अलफा प्लस बीटा कितना हो गया? 2 plus root 5 plus 2 minus root 5 तो प्लस और बीटा इक्वल कितना हो जाएगा? 2 plus root 5 into 2 minus root 5, ये सुत्र x plus y into x minus y के समान है, तो ये हो जाएगा? 2 square root 5 square, 2 का square हो गया 4, और root 5 पे square root, root cancel, कितना हो गया? minus 5 तो इसका मावेल्यू निकल गया minus 1, इसका माण 4 इसके वेल्यू निकल गया minus 1, अब हम सुत्र किस में रखेंगे? x square minus alpha beta, x plus alpha beta into 0 में, रख दे, alpha plus beta का माण क्या निकल था? 4 minus 4 x और alpha beta का माण क्या था? minus 1 equal 0, तो ये इसका अभिष्ट वर्ग समिकरन है, ये इसका उत्तर भी है, ये प्रश्न का उत्तर भी है, तो इस प्रकार हम दिये गया प्रश्न का, हमने वर्ग समिकरन प्राप्त कर लिया, अब हम इसी प्रश्न वली से दुसरा सवाल हम करेंगे, question number 18, वर्ग समिकरन दिया है, L x square plus m y plus n equal 0, वर्ग समिकरन दिया है, L x square plus m y plus n equal 0, और मुलों का अनुपात, P अनुपात क्यों दिया है, मुलों का अनुपात, मुलों का अनुपात, जिस वर्ग समिकरन का मुल है, उसका अनुपात है, P अनुपात Q, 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 तो सिद्ध कीजिए, सिद्ध करना है, root P upon Q plus root Q upon P plus root n upon L equal 0, सिद्ध करना है, P upon Q plus root Q upon P plus root n upon L equal 0, वर्ग समिकरन दिया है, LX square plus nx plus, sorry, LX square nx plus, LX square mx plus n equal 0, वर्ग समिकरन है, इस वर्ग समिकरन, वर्ग समिकरन, nx plus n equal 0, में मुलों का अनुपात P अनुपात Q है, तो सिद्ध करना है, P upon Q plus Q upon P, धन n upon L equal 0, हल, दिया गया वर्ग समिकरन, दिया गया वर्ग समिकरन, दिया गया वर्ग समिकरन, LX square nx, धन n equal 0, के मुल, अलफा बीटा, हो तो, है ना, अलफा बीटा हो तो, दिया गया वर्ग समिकरन के मुल, माना, माना, हमने इसके हम मान लिया, किसके माना, किसके मुल क्या है, अलफा बीटा है, तो, अलफा पलस बीटा, equal क्या होगा, minus B upon A, तो इसक्या होजागा, minus N upon L, क्या होगा, C upon A, यहां पर मानक समिकरन से, हम तुन्ना करेंगे, तो, A का मान L हो गया, B का मान N हो गया, और C का मान क्या हो गया, N, अलफा पलस बीटा का मान होता है, minus B upon A, minus B upon A, मतलब minus N upon L, अलफा इंटू बीटा का मान होगा, C upon A, C upon A, मतलब N upon L, क्या हो गया, N upon L, है न, और दिया है, मुलों का अनुपात, मुलों का अनुपात, अलफा, बीटा, इक्वल क्या हो जाएगा, P upon Q, अलफा पान बीटा, इक्वल क्या हो जाएगा, P upon Q, हमको सिद्ध करना है, root p upon q plus root q upon p plus root n upon l equal 0 इसके लिए हम इसके left hand side को लेकर हम right hand side 0 प्रूब करेंगे left hand side left hand side से left hand side में है equal root p upon q plus root q upon p plus root n upon l p upon q देखें यहां पर दिया हुआ है p upon q के जगा आप क्या लिख सकते हैं alpha upon beta root क्या हो जाएगा alpha upon beta plus root यहां पर क्या है q upon p क्या लिखेंगे यहां पर बताइए anyone p upon q के जगा हमने alpha upon beta लिखा तो q upon p के जगा हम क्या लिखेंगे very nice beta upon alpha plus root n upon l क्या हो जाएगा root n upon l हम इसके root को अलग कर लें तो क्या हो जाएगा root alpha upon root beta plus root beta upon root alpha plus root n upon l यह हो जाएगा फिर यह दोनों को हल करने पर root alpha upon root beta plus root b upon root alpha तो इसका एलसियम हो जाएगा root beta into root alpha कितना हो जाएगा root beta into root alpha यह क्या होगा यहाँ पर beta है एलसियम आया है तो beta beta cancel root alpha और root alpha तो दो बार आएगा root alpha square हो जाएगा पलस उसी प्रकार यहाँ पर क्या हो जाएगा root beta whole square plus क्या हो जाएगा root n upon l कितना हो जाएगा plus square root n upon l देखे square root square root क्या बच्चेगा alpha plus beta upon यह alpha हो जाएगा plus beta हो जाएगा into क्या हो जाएगा square root क्या हो जाएगा alpha into beta plus root n upon l क्या हो जाएगा alpha into beta root क्या हो जाएगा plus alpha into beta upon root alpha into beta plus root n upon l अब हम alpha plus beta और alpha beta के मार रखेंगे यहाँ पर alpha plus beta का मार रखेंगे यहाँ पर alpha plus beta का क्या मार था equation में क्या निकाल ले था हमने alpha plus beta का मार रखेंगे minus b upon आया था तो n upon l बटा alpha beta का क्या मार था root n upon l plus root n upon l ठीक है हम इसको और परूब करने के लिए minus n upon l equal root को लख करेंगे तो यह root n upon क्या हो जाएगा root l धन root n upon l इसको प्रूब करेंगे इसको sallow करेंगे तो यह हो जाएगा minus n upon l minus n upon l यह inverse हो जाएगा तो यह हो जाएगा root l अपान क्या हो जाएगा root n ठीक है यह minus n upon l upon root n upon root n यह क्या हो जाएगा वेथ करम की रूप में हो जाएगा minus n upon l into यह प्लाट जाएगा root l अपान क्या हो जाएगा root n plus root n upon l अब दीखें यह integer है और यह square root में तो हम minus n को हम इस तरह से दो square root में लिख सकते हैं multiply में and minus l into root l गुड़ी root l और root n plus square root n upon l देखें this is cancel this is cancel n से यह l इससे एक बार cancel हो गया बज़ गया minus root n upon root l plus root n upon n इसको e square root में लिखा जा सकता है root n upon l upon root l को हम e square root में कैसे लिखेंगे इसको हम लिखेंगे minus root n upon l plus root n upon l देखें minus यह minus में है और यह पलस में है न दोनों e की चीज़ है तो क्या मिलेगा क्या मिलेगा cancel हो जाएगा यह क्या मिलेगा 0 और यही प्रूब करना था यही राइट हैं साइट था यही क्या है 0 प्रूब राइट हैं साइट था राइट हैं साइट इसलिए left hand side equal right hand side hands proof और राइट हैं साइट क्या हो गए equal हो गए इस तरह से हमने यह दिए गए स्वामिकरान को सिद्ध कर लिया अब हम एक और प्रशन को हल करेंगे alpha beta वर्ग स्वामिकरान के मूल हो तो निमलिकित के मान गयात कीजिया alpha beta प्रशना है alpha beta वर्ग स्वामिकरान A x square plus B x plus C equal 0 के मूल है मूल है तो alpha upon beta plus beta upon alpha का मान गयात करने है ना alpha upon beta plus beta upon alpha का मान गयात कीजिया हल दिया गया स्वामिकरान दिया गया श्वामिकरान स्वामिकरान वर्ग स्वामिकरान क्या है A x square plus B x plus C equal 0 इसके मूल क्या कह रहा है alpha और beta है तो alpha plus beta equal क्या हो गया alpha plus beta equal minus B upon A एवं alpha into beta equal C upon A यह दिया गया स्वामिकरान के मूल है तो हमको alpha plus beta minus B upon A x अचरपत की गुणांग और x square की गुणांग अचरपत की गुणांग और x square की गुणांग की रुप में लिखते है अब हमको इसका मान गयाद करना है है ना इसका मान गयाद करना है alpha plus beta plus beta upon alpha का मान गयाद करना है पहले हम इसको हल करके सरर रुप में लाएंगे सरर रुप में मतला हमको alpha plus beta और alpha beta की रुप में लाएंगे जब इस तरह के प्रशन दिये गये हो अल्फा बीटा की रूप में तो आप सबसे पहले उसको इस रूप में लाईए अल्फा प्लस बीटा और अल्फा प्लस बीटा अल्फा इंटू बीटा की रूप तब आप उसका मान रखेंगे और उसका हल प्राप्त करेंगे यहां पर हमें इस पष्ट दिखाई नहीं दे रहे कि हम अलफा पलस बीटा का कैसा मार रखेंगे तो सबसे पहले हम इसका क्या करेंगे हल करेंगे सरल करेंगे इसको सरल करके हम अलफा पलस बीटा और अलफा इंटू बीटा की रूप में प्राप्त करेंगे फिर हम इसका दोनों का मान उसमें रखेंगे और इस प्रकार से हम इसका मान ग्याद कर लेंगे तो इसका लगुत्तम समापवर्त लेते हैं LCM क्या जाएगा अलफा पलस बीटा पलस बीटा पान अलफा बीटा और अलफा का लगुत्तम क्या जाएगा जब बीटा अलफा, ठेक, बीटा अलफा को बीटा से डिवाइड करने पर बीटा बीटा कैंसल, क्या बचा अलफा, अलफा को अलफा से मल्टिपलाई कीजिए, क्या हो जाएगा, अलफा स्क्वेर, बीटा अलफा को अलफा से डिवाइड करने पर क्या कैंसल हो जाएगा, अल लगुत्तम समाप जब किसी भिन्न, जब दो भिन्न के रूप में दिये रहते हैं, तो उसका पहले लगुत्तम समाप वर्त ग्यात किया जाता है, फिर लगुत्तम समाप वर्त मिलने के पश्चात उसको हर से उसको भाग दिया जाता है, भाग देने पर जो भागपल प्राप् होगा उसको हम हन से गुना करेंगे इस तरह से दिए गए भिन्न के रूप में जो बेंजग दिया रहता है उसको हल किया जाता है तो यहां पर प्राप्त होगा में अलफा स्क्वेर प्लस बीटा square upon alpha into beta हम इसको और कैसे लिख सकते हैं alpha square plus beta square upon इसको करम को अगे करम भी नुमे नियम्स इसको अगे बिच्छे लिखा जा सकता है क्योंकि गुनन करम भी नुमे लागो होता है तो alpha beta अब देखे यहां पर भी इस पष्ट नहीं है alpha square है plus beta square है यहाँ पर हम इसके डारेक्ट मान नहीं रख सकते समझा रहे हैं नहीं यहाँ पर भी हम कोई स्पष्ट नहीं है अब हम इसको फिर बदलेंगे फिर इसका असर और रूप में लाएंगे तो आपने बीजी सुत्र पढ़ा है x square x plus y square equal होता है बीजी सुत्र आपने पढ़ा है x plus y whole square equal x square plus y square plus 2xy ऐसा होता है देखे यह इसी रूप में हमको दिखाई दे रहा है alpha square plus beta square के रूप में है ना तो हम यह प्राप्ट करने के लिए क्या करेंगे इसको इस तरह पक्छंतर कर देंगे तो क्या मिलेगा x square plus y square plus यह हो जाएगा x plus y whole square minus 2xy 2xy यह x square plus y square किसके equal हो गए x plus y square minus 2xy देखे यह इसी रूप में है alpha square plus beta square तो हम इसको alpha plus beta का whole square minus 2 alpha beta के रूप में लिख सकते हैं है ना हम इसी सुत्र के रूप में इसको लिए परिवर्तित कर देंगे तो यह हो जाएगा यह हो जाएगा आपका alpha इसको लिखना है इसको हमको परिवर्तित करना है तो यह हो जाएगा alpha plus beta whole square minus 2 alpha beta अपान क्या हो जाएगा alpha beta अब देखे alpha plus beta और alpha into beta के रूप में हमें प्राप्त हो गया अब हम मार रख सकते हैं अब हम alpha plus beta और alpha into beta का मार रख सकते हैं मार रखने पर alpha plus beta का क्या मार प्राप्त हो था minus b upon a whole square minus 2 into c upon a upon c upon a हमने alpha plus beta और alpha beta का मार रख दिया अब इसको हम हल करेंगे अब इसको हम हल करेंगे तो यह हो जाएगा minus b upon a square क्या हो जाएगा b square upon a square minus 2c upon a total upon c upon a इस रुप में प्राप्त हो गया अब a square उपर का लगुत्तम लेंगे उपर का लगुत्तम लेंगे तो क्या आ जाएगा a square a square a square के a square so divide करो one one को गुना करो b square फिर a square को a से divide करो a times a बार गया a से गुना करो 2ac upon c upon a यहाँ पर उपर भिनना है की रुप में नीचे भिनने की रुप में तो इसको हल करेंगे तो क्या हो जाएगा गुनान की रुप में हो जाएगा यह हो जाएगा b square minus 2ac upon a square into नीचे वाला क्या हो जाएगा वैत क्रम हो जाएगा तो यह हो जाएगा A upon C अब A एक A से किंसल हो गए यहां पर तो क्या बचा B square minus 2 A C upon A C यही इसका हल है alpha plus alpha upon beta plus beta upon alpha का हल है यही इसका उत्तर है तो इस तरह आज हमने वर्ग समीकरन के मुलों का योगफल गुननफल यह उम दिये गए मुलों से वर्ग समीकरन बनाना हल किया के बेंजग ज्यात किये साथ ही उसके समंदीत हमने प्रश्न काभी हल किया देन्यवाद